नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 Reader PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे जो हरियाणा सरकार ने SocioEconomicMarks जो आपके थे उनको लेकर बड़ा निर्णय लिया है। अब भविष्य में जो भी आने वाली भर्तियां आपकी उनको लेकर SocioEconomicMarks का जो परसेंटेज उसको भी कम किया गया है, रूल्स में भी थोड़ा सा बदलाव किया गया है। और मेरा ये मानना है ना कि अब ये जो रूल चेंज हुए इसकी वजह से अब फाइनल Cut Off में ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। अगर सही तरीके से तहकीकात होकर और ये आगे आने वाले मार्क्स मिलते हैं जो अभी फाइव परसेंट रखे गए हैं, यानी कि मैक्सिमम फाइव मार्क्स मिला करेंगे अब आगे से। नाइन्टी फाइव मार्क्स का तो आपका रिटन एग्जाम ही होगा, CET ninety five का होने वाला है। CET में किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आ सकते हैं, क्या सिलेबस hssc बता रही है उसके बारे में भी बात करेंगे, सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के न्यू रूल्स के बारे में भी बात करें। इंटरेस्टेड है वीडियो को देख सकते हो, और जो भाई पहली बार चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये न्यूज़ देख के बहुत सारे साथियों के मन में क्वेश्चन ये आ रहा है कि सर क्या अभी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रहा है, अभी जो भर्तियां इन द प्रोसेस हैं, पाइपलाइन में हैं, क्या उन पर भी ये रूल लागू होंगे? बिल्कुल नहीं। आने वाली भविष्य में आने वाली भर्तियों में या स्पेशली जो CET पे आधारित जो भर्तियां होंगी उनमें ये रूल्स लागू होंगे, ठीक है। तो हरियाणा सरकार की नौकरियों में सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों में परिवार के किसी सदस्य की सरकारी नौकरी में न होने का लाभ केवल उन, उन्हीं उम्मीदवारों को मिलेगा जिनके परिवार की सालाना आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये तक होगी। यानी कि जो पंद्रह हज़ार रुपये महीना कमाता है उसी को यहाँ पर जो है इस, इस पंद्रह हज़ार रुपये कमाता हो घर में सरकारी नौकरी ना, उसी को ढाई नंबर मिलेंगे। ढाई नंबर फादरलेस के मैक्सिमम पाँच नंबर रखेंगे, पाँच से ज़्यादा नहीं मिलेंगे। नाइन्टी फाइव का आपका रिटन एग्जाम होगा। तो मैं कहूँगा बहुत ही कम परिवार ऐसे रहेंगे जिनको ये मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। मगर बाद में सरकार की इच्छा बनी कि जिन परिवारों की आय बहुत ही कम है पहले लाभ उन्हें मिलना चाहिए, ठीक है, पहले लाभ उन्हें मिलना चाहिए। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। चूंकि ग्रुप सी और ग्रुप डी पर भर्ती अब common eligibility test CET pass करना जरूरी हो गया, इसलिए सरकार चाहती है कि सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक भी कम होने चाहिए। साथ में परिवार के भीतर अगर कोई सदस्य सरकारी नौकरी में नहीं है तो उसका लाभ भी सबसे कम आय वाले को ही मिले। सरकार अब इस प्रस्ताव को मंत्रिमंडल की बैठक में मंजूर करवा कर जारी करेगी। हालांकि अभी मंत्रिमंडल की बैठक से मंजूरी नहीं मिली, लेकिन सरकार ने पूरे तरीके से इसको करने का मन बना लिया और ये बहुत जल्द ये पास भी हो जाएगा और ये सौ परसेंट लागू भी हो जाएगा, ठीक है। वही है कि पचानवे का आपका रिटन एग्जाम होगा, पहले दस मिलते थे मैक्सिमम, पाँच मिलेंगे, ठीक है। अभी तक ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए सामाजिक आर्थिक मानदंड के अधिकतम दस अंक मिलते थे, अब पाँच मिलेंगे। अब जो CET का मैं सिलेबस की बात कर रहा था, पचानवे फीसदी अंक होंगे रिटन एग्जाम के, ठीक है, और सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच प्रतिशत अंक होंगे। अब जो आपका पाठ्यक्रम है, general awareness, reasoning, maths, science, computer knowledge, English, Hindi या संबंधित विषय पिछहत्तर फीसदी वेटेज होगी। हरियाणा का इतिहास, करंट अफेयर, साहित्य, भूगोल, सिविक्स, पर्यावरण और संस्कृति वगैरह की पच्चीस फीसदी वेटेज होगी, ठीक है।
और वही है, बार बार आप लोग पूछते हैं कि नो गवर्नमेंट जॉब वाला क्या है, वही है कि परिवार में अगर आप पुरुष आवेदन करता है तो खुद नौकरी पर ना हो, पिता ना हो, माता ना हो, पत्नी ना हो, भाई ना हो, विवाहित अविवाहित पुत्र ना हो, अविवाहित महिला आवेदक के मामले में स्वयं पिता, माता और विवाहित या अविवाहित भाई, विवाहित महिला के आवेदक मामले में ससुर, सास, पति और पुत्र और तलाकशुदा महिला आवेदक के मामले में स्वयं पिता, माता, भाई और विवाहित या अविवाहित पुत्र में से कोई सरकारी नौकरी पर नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स एक अपडेट थी जो आपको देनी थी आज की इस वीडियो में। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।